जोहार साथियों, जब से जेएलकेएम झारखंड लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा पार्टी बनी तब से लगातार संघर्ष कर रही है। एक तरफ जहां पहले संजय मेहता पार्टी छोड़ चुके हैं, दूसरी तरफ मनोज यादव जी का जो विधानसभा क्षेत्र कोडरमा से उन्होंने नामांकन भरा था, उनके नामांकन जो है रद्द कर दी गई चुनाव आयोग द्वारा। और उसके बाद अब जो है गांडेय से जयराम महतो जी की पार्टी झारखंड लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा से नामांकन भरने वाले जो रिजवान क्रांतिकारी थे, जिनका नाम अकील अख्तर है, वो पार्टी अब छोड़ चुके हैं और वो अब जेएमएम ज्वाइन कर लिए हैं। तो इस तरह के दो तीन इंसिडेंट ऐसे बड़े हुए हैं अभी हाल ही में, जिससे जयराम महतो जी की टेंशन बिल्कुल बढ़ गई होगी, क्योंकि पहली बार विधानसभा चुनाव लड़ रहे हैं तो इस तरह की जो चीज़ें हैं वो काफ़ी ज़्यादा परेशान करने वाली हो सकती है, क्योंकि दूसरे पार्टियों के लिए यह छोटी मोटी बात होगी, लेकिन पहली बार जो इतना कॉन्फिडेंस के साथ चुनाव मैदान में जयराम महतो जी आए थे, कहीं ना कहीं उनको लगातार इस तरह का झटका मिल रहा है। आगे आने वाले समय में नो डाउट जयराम महतो जी ज़्यादा स्ट्रोंगली जो है चुनाव लड़ेंगे, ये बात से इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन अभी उनके लिए चैलेंज कम नहीं हो रहा है। हालांकि अपने जो सीट है जिसमें प्रमुख रूप से जयराम महतो इलेक्शन लड़ेंगे, हालांकि उन्हों उन्होंने जो है घोषणा किया है कि वो दो सीट से इलेक्शन लड़ेंगे, एक तो आपका जो डुमरी है और दूसरा जो बेरमो है। लेकिन यहाँ पे बात है कि अगर वे ज़्यादा सीटों पे ज़्यादा मजबूती के साथ लड़ते तो उनका जो पक्ष है वो हो सकता था विधानसभा में ज़्यादा मजबूत होता, लेकिन इस तरह से जो वैसे प्रत्याशी जो चुनाव को प्रभावित कर सकते थे, वैसे पार्टी वैसे लोग जो है दूसरे पार्टी में अब चले जा रहे हैं, जिससे नो डाउट जयराम महतो जी का टेंशन बढ़ रहा होगा। और जो रिजवान क्रांतिकारी हैं, जब जय ये जो है जेएलकेएम में आए थे तो नो डाउट जो है इनका जो पॉपुलरिटी है वो बढ़ा था। जयराम महतो के जो पॉपुलरिटी है उसके साथ साथ इनकी पॉपुलरिटी चल रही थी, लेकिन नो डाउट अब ये जेएमएम में चले गए हैं, तो एक तरह से ये कहा जा सकता है कि इन्होंने जेएलकेएम में जो अपना नाम है वो बनाया, अब ये जेएमएम में चले गए हैं और जेएमएम के अब नेता के रूप में काम करेंगे। कहाँ पे? तो ऑब्वियस सी बात है गांडेय में काम करेंगे। गांडेय में खुद हेमंत सोरेन की पत्नी जो कल्पना सोरेन है वो चुनाव लड़ रही हैं, तो कहीं ना कहीं अब उनके लिए यह सीट निकालना आसान हो जाएगा। रिजवान क्रांतिकारी काफ़ी एक चर्चित चेहरे बन चुके थे और नो डाउट ये चुनाव को भी प्रभावित करते, खासतौर से गांडेय विधानसभा क्षेत्र में। तो अब इसी जो गुंजाइश थी, इसकी जो गुंजाइश थी, इसको जेएमएम ने पूरी तरह से ख़त्म कर दिया है और एक तरह से कहा जा सकता है पॉलिटिकली जो है गांडेय विधानसभा क्षेत्र में इनको हटा करके जेएमएम ने पहले ही एक बढ़त बना ली है। तो अब जो है जेएमएम जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है गांडेय विधानसभा क्षेत्र में और कल्पना सोरेन को ऐसा लगता है कि जीतने से कोई नहीं रोक पाएगा, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है गांडेय में पहले ही जीत चुकी हैं और बीजेपी का उतना ज़्यादा इम्पैक्ट गांडेय विधानसभा क्षेत्र में नहीं है। हालांकि बीजेपी की तरफ से भी जो है कैंडिडेट स्ट्रांगली दिया गया है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि बीजेपी उस क्षेत्र में इतना ज़्यादा पकड़ बना पाएगी गांडेय विधानसभा क्षेत्र में, क्योंकि कल्पना सोरेन दिन रात जो है कैंपेनिंग काफ़ी स्ट्रांगली कर रही है। बाकी क्या कुछ होगा वो तो चुनाव के बाद ही पता चलेगा। और अब जो है ये कहा जा सकता है कि जयराम महतो को अपनी जो चुनाव में जो प्रचार होता है वो काफ़ी खुले तरीके से करना पड़ेगा और सीधे आड़े हाथों जो है उनको सभी को लेना पड़ेगा, चाहे वो रिजवान हो या फिर संजय मेहता हो या फिर बाकी जो भी नेता हैं जो उनकी पार्टी छोड़ के दूसरे पार्टी में नाम कमाने के बाद चले गए हैं। तो एक तरह से ये कह सकते हैं कि पॉपुलैरिटी जो है वो इस पार्टी से ले रहे हैं, जेएलकेएम से ले रहे हैं और बाद में जो है एक प्रॉपर जो है तरीके से दूसरे पार्टियों में चले जा रहे हैं या फिर खुद पार्टी बना लिए जा रहे हैं, जैसे कि संजय मेहता के भी केस में जो है साफ तौर से ये चीज़ देखा गया है। ठीक है, तो यही प्रमुख चीज़ें थी आपके इस डिस्कशन में। इस तरह के सभी डिस्कशन हम लोग जो है इस चैनल पे करते रहेंगे। चैनल से जुड़ने के लिए धन्यवाद।